जय श्री कल्कि, जय सिया राम, जय हनुमान। पाकिस्तान बेकरार है, भारतवर्ष से उसे किसी भी तरह से बातचीत करने का मौका मिले, लेकिन हमारे देश के प्रधानमंत्री ने दो टूक जवाब दे दिया है कि नहीं, पहले आतंकवाद पर लगाम लगाओ, आतंकवादियों को खत्म करो, उसके बाद ही बातचीत होगी। कारगिल का युद्ध वो युद्ध जिसमें पाकिस्तान से साजिश रची गई हमारे देश के खिलाफ। हमारे देश के सैनिक बहुत बहादुरी के साथ लड़े और अंत में विजय भी प्राप्त की, लेकिन पाकिस्तान ने कभी नहीं ये खुले तौर पर माना कि उसने साजिश रची थी भारतवर्ष के खिलाफ कारगिल युद्ध में। लेकिन आज देखिए समय किस तरह बदल रहा है। जब डिफेंस डे था पाकिस्तान में, तब वहाँ के आर्मी चीफ ने ये सबके सामने कबूल किया कि हाँ, उनके सैनिक बहुत सारे कारगिल युद्ध में मारे गए। मुजाहिदीन का ये कार्य नहीं, बल्कि सरेआम उन्होंने ये बतलाया, एक्सेप्ट किया कि उन्होंने ही साजिश रची थी कारगिल युद्ध की। तो अभी एक ने बतलाया, आने वाले समय में पाकिस्तान और किस तरह से षड्यंत्र रच रहा है भारतवर्ष में अशांति फैलाने के लिए, ये भी वो धीरे-धीरे खुद अपने मुंह से बतलाएगा। अमेरिका, कनाडा, चाइना, आज हर कोई हमारे देश की तरक्की से जल रहा है, इसलिए भारतवर्ष में ही वो कुछ इस तरह से फंडिंग दे रहे हैं कि हमारे देश में रहने वाले मुसलमान अपने ही देश के खिलाफ यहीं की रोटी खा रहे हैं, लेकिन अपने ही देश के खिलाफ, यहीं की ज़मीन के खिलाफ आज वो जहर उगलने का काम कर रहे हैं। मौलाना के जहरीले बोल सुनिए, लगातार वो इस तरह से बोलते हैं कि बस अब भारतवर्ष खत्म ही होने वाला है, लेकिन आने वाले समय में खात्मा किसका होगा ये तो ऊपर वाला ही जाने। लेकिन एक के बाद एक नए नए खुलासे, जिसमें भारतवर्ष को भी अब एक ऐसे मोड़ पर लाकर खड़ा कर दिया है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री भी सोच रहे हैं कि आजकल के युवाओं का किया क्या जाए। लाख तरक्की कर ली हमारे देश ने, फिर भी हमारे देश के नौजवान यूथ बाहर भाग रहे हैं, चाहे वो अमेरिका हो चाहे वो कनाडा हो। बाहर भागकर वहाँ पर जाकर उन्हें लगता है शॉर्टकट लेकर खूब सारे पैसे कमाएंगे। अब कनाडा से ही वो वीडियो सामने आ रहे हैं जहां हमारे देश के भारतीय युवा खालिस्तानियों के साथ उनकी रैली में शामिल होकर सेल्फी लेते हुए अपने ही देश के खिलाफ बोल रहे हैं।
कह रहे हैं कि हमारे देश में भारतीय युवाओं पर अत्याचार होता है। अगर ऐसा नहीं कहेंगे तो उन्हें वहाँ रहने नहीं दिया जाएगा। तो खालिस्तानियों का ये आतंक अभी लगभग आगे भी और चलेगा, लेकिन एक के बाद एक सबके चेहरे से नकाब उतरेंगे जो लोग भारतवर्ष के खिलाफ साजिश रचने में अभी भी कामयाब हो रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में उनका खात्मा निश्चित है। असुरों की फौज खड़ी हो रही है भारतवर्ष में ही, यहीं की रोटी खा रहे हैं, लेकिन यहीं पर असुरों की फौज अपने ही देश के खिलाफ जहर उगलते हुए कुछ इस तरह के वीडियोस और आने वाले समय में वो भयंकर आंदोलन होने वाला है कि देखते जाइए। लेकिन फिर भी जीत तो भारतवर्ष की ही है, विश्वगुरु भारतवर्ष को बनना है, लेकिन उसके पहले लंबी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। चुपचाप हाथ पर हाथ धरे बैठकर नहीं चलने वाला है काम। हर बार बंदूक और बम से काम नहीं चलेगा, लेकिन अन्याय को सहना भी एक तरह का अन्याय होता है। तो दूसरों की हत्या नहीं करनी है, लेकिन चालाकी के साथ, जिस प्रकार श्री कृष्ण ने भी बहुत चालाकी से, सूझबूझ से हारते हुए हारते हुए युद्ध को भी जितवा दिया था पांडवों को, उसी प्रकार भगवान कल्कि के सपोर्ट से धर्म और अधर्म के युद्ध में जीत हमारे देश की होनी है। लेकिन हमारे देश को अभी बहुत सारे अत्याचारों का जवाब देने के लिए खुद को तैयार करना है। ऑलरेडी मिसाइल्स हमारे देश में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन चुके हैं। सेना हमारे देश की, चाहे वो नेवी की हो, चाहे आर्मी की हो या एयरफोर्स की, काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन चुकी है। अब पूरी तरह से तैयार है किसी भी तरह के युद्ध का जवाब देने के लिए। तो पासा किस तरह से पलटता है आने वाले समय में थोड़ा सा रखना पड़ेगा ध्यान और धैर्य, क्योंकि अभी तो ऐसा समय चल रहा है, हर किसी को लग रहा है कि बस असुरों के पाले में ही जो जा रही है गेंद, जीत उन्हीं की लग रही है। ऐसा नहीं है, सही समय का इंतज़ार भगवान कल्कि भी कर रहे हैं, क्योंकि पापियों के पाप का घड़ा भरने में थोड़ा सा समय नहीं, काफ़ी समय लगता है। तब तक करना होगा इंतज़ार। Thank you very much for watching my video.